तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने अपने YouTube channel Virat Kohli of electrical engineering पे। power grid का जो पेपर है वो तुम्हारा 24 तारीख को होने वाला है। उसमें जो रैंक डिसाइडर सब्जेक्ट होगा वो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स आएगा, ठीक है। अब पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के मैं ऐसे क्वेश्चन लेके आया हूँ जिस, जिनको तुम अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे अगर ये लेक्चर तुम देखनी, देखोगे नहीं तो, ठीक है। तो ये बढ़िया एमसीक्यू है, करके चले जाना, ठीक है। तुम्हारे सर के ऊपर से भी जाएँगे कुछ कुछ, लेकिन बढ़िया है, करके जाना, ठीक है। तो D I by D T protection जो होती है थायरिस्टर की, वो कैसे प्रोवाइड होती है? जो D I by D T protection होती है थायरिस्टर की, वो हमेशा प्रोवाइड होती है इंडक्टर को सीरीज में लोड के कनेक्ट करके। ऑप्शन आएगा बी, ठीक है। D V by D T protection जो होती है वो किससे प्रोवाइडेड होती है? D V by D T protection किससे प्रोवाइडेड होती है? D V by D T protection provide होता है ताकि एक्सीडेंटल टर्न ऑन ना हो सके डिवाइड का, डिवाइस का, ठीक है। तो ऑप्शन आएगा सी, ठीक है। ये D V by D T का है ताकि एक्सीडेंटल टर्न ऑफ ना हो सके डिवाइस का, तो ऑप्शन आएगा ये सी, ठीक है। चलो भैया आगे, जब भी कभी D V by D T protection होती है एस सी आर की, यानी एस सी आर की जब भी कभी D V by D T protection होगी तो कैसे होएगी? एस सी आर की D V by D T protection करने के लिए क्या करना पड़ता है? तो एस सी आर की D V by D T protection करने के लिए कैपेसिटर और रजिस्टर को पैरेलल में कनेक्ट करना पड़ता है डिवाइसेस के, ठीक है। तो ऑप्शन आएगा सी। स्नबनर सर्किट इसी को बोलते हैं और ये D V by D T protection को से प्रोटेक्ट करने के लिए काम आता है, ठीक है। ये कैपेसिटर और रजिस्टर का पैरेलल कॉम्बिनेशन जो लगा होता है ना, जो उसी को बोलते हैं सबनर सर्किट। जो पैरेलल में लगाते हैं ना कैपेसिटर और रजिस्टर का कॉम्बिनेशन डिवाइस के, उसी को सबनर सर्किट बोलते हैं और D V by D T protection के लिए काम आता है, ठीक है, ठीक है। अब ये है जरा effect of over voltage on S C R are minimised by, तो जो ओवर वोल्टेज का इफेक्ट होता है वो एस सी आर में किससे मिनिमाइज होता है, करना जरा। जो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट कर सकता ना, वो अपने आप को power grid से बाहर मान ले। power grid power electronics पूछता ही पूछता है और तुम्हें दिखेगी पेपर में। Power electronics is the rank decider subject of power grid, okay. आपको दिखेंगे एस सी आर के क्वेश्चन, ठीक है। वहाँ पे फिर बुरा हाल ना हो जाए तो इसको करो। Effect of over voltage on S C R are minimised by, effect जो होता है ओवर वोल्टेज का एस सी आर में वो वेरिस्टर से दूर होता है, तो ऑप्शन आएगा सी, ठीक है, वेरिस्टर। नेक्स्ट होता है ओवर करंट प्रोटेक्शन जो होती है एस सी आर में वो अचीव होती है किसके थ्रू? जो ओवर करंट प्रोटेक्शन होती है एस सी आर में वो हमेशा अचीव होती है, ओवर करंट प्रोटेक्शन जो होती है एस सी आर में वो हमेशा किसके थ्रू अचीव होएगी? फास्ट एक्सिंग फ्यूज के थ्रू, ठीक है। तो ऑप्शन आएगा सी। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ठीक है। ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन किस लिए रिक्वायर्ड होती है एससीआर में? ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन किस लिए रिक्वायर्ड होती है एससीआर में? तो भैया ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन जो रिक्वायर्ड होती है एससीआर में वो false triggering, permanent damage, C दोनों तीन दोनों के लिए रिक्वायर्ड होती है, ठीक है। तो ऑप्शन आएगा सी, ठीक है, तो ऑप्शन आएगा सी, ठीक है। एक्सटर्नल ओवर वोल्टेज के कॉज क्या क्या होते हैं थायरिस्टर में? तो एक्सटर्नल ओवर वोल्टेज के लाइन हो सकता है lightning surge, transformer, load switching, D all of the above, ठीक है। तो ऑल ऑफ द अबव आएगा इसका, ठीक है। अब ज़रा इस क्वेश्चन के लिए ज़रा टाइम दूंगा, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो था ये एक पेपर हुआ था आज से एक डेढ़ साल पहले हुआ था, ठीक है। उसमें क्वेश्चन पूछा गया था, उस पेपर का नाम जो था वो था एक डेढ़ साल पहले हुआ था, एक कोई वो क्या होते हैं आ, यार एक, एक ना कोई मुझे नाम नहीं याद आ रहा उस पीएसयू का, सीड से रिलेटेड एक पीएसयू आई थी, नेशनल सीड कॉरपोरेशन, पता नहीं क्या कुछ ऐसा सा है। पीएसयू बहुत सारी है ना, तो मैं बहुत सारे एग्जाम्स देता रहता हूँ, मेरे को अब याद भी नहीं है इनके नाम। नेशनल सीड कॉरपोरेशन लिमिटेड था शायद, उसमें आई थी जेई इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी, उसमें था, जिसमें पूछा गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था थायरिस्टर में जो इलेक्ट्रॉनिक क्रोबार यूज़ होता है प्रोटेक्शन सर्किट्स में, वो यूज़ करते हैं क्योंकि देखिए थायरिस्टर में जो इलेक्ट्रॉनिक क्रोबार यूज़ होता है ना, ये हाई सर्ज करंट कैपेबिलिटी से प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ होता है, ऑप्शन ए, ठीक है। सर्ज कैपेबिलिटीज़ जो होती है ना उनको प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ होता है, हाई सर्ज करंट कैपेबिलिटीज़ के लिए, ठीक है। इतने अच्छे क्वेश्चन लेके आ रखा हूँ ना मैं, तुम ना यार फालतू में ही कोचिंग वोचिंग के पीछे चल रहे हो, मैं बोलता भी हूँ, तुम अगर मेरी वीडियोस के क्वेश्चन भी अच्छे से पढ़ के रिवाइज कर जाओगे ना। अब स्टूडेंट क्या करते हैं, जैसे मान लो उन्होंने मेरी ये वीडियो चल रही है ना, तो ये क्या करेंगे, ये पढ़ेंगे क्वेश्चन को, आंसर देंगे, इनको अपनी कॉपी में उतारो। अभी भी तुम्हारे को <laughs> समझ में नहीं आया भैया मेरी वीडियो है ना, जब मेरी वीडियो एक बार आप देख लोगे ना, उसके बाद मेरी वीडियो वीडियो सेक्शन में होती है, वहाँ पे दोबारा ओपन करो और इन क्वेश्चंस को वीडियो में उत-, अ, कॉपी में उतारो अपनी, तो आपकी कॉपी बन जाएगी ना power electronics की। जैसे पिछला लेक्चर देखा, ये लेक्चर देखा, फिर उसके बाद जब एग्ज़ाम होएगा तो फिर उसको रिवाइज करो अपनी कॉपी से, ठीक है ना। अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लो, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है power electronics का जो इंपॉर्टेंट ना हो इसमें। Thermal resistance between the junction and the S C R थी, और ये यूपीपीसीएल में भी काम आएगा, और जो यूकेपीएससी का एग्जाम होता है ना उसमें तो power electronics ही 20 नंबर की है, इतनी ज़्यादा, तो यूकेपीएससी में भी ये फ़ायदेमंद होएगा, ठीक है। Thermal resistance between junction and S C R theta J C has the unit of, तो डिग्री सी पर वाट होती है, सेल्सियस पर वाट होती है, ये सी ऑप्शन आएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ये है इसका ऑप्शन, ठीक है।
Which of the following thermal resistance para, बहुत अच्छे क्वेश्चन है भाई, तुमसे हो भी नहीं रहे होंगे अभी यहाँ पे, बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये। Which of the following thermal resistance parameters depend on the size of the device and clamping pressure. तो क्लैंपिंग प्रेशर्स में जो डिपेंड करता है ना, थीटा सी एस डिपेंड करता है, ठीक है, यानी कि क्लैंपिंग प्रेशर पैरामीटर डिपेंड करता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है, हम्म, एक ही है, sink to ambient thermal resistance होती है ना एस सी आर की, इसको बोलते हैं थीटा एस ए, ठीक है। सिंक टू थर्मल रेजिस्टेंस जो होती है ना एस सी आर की, सिंक टू थर्मल रेजिस्टेंस जो होती है एस सी आर की, वो हमेशा इंडिपेंडेंट होती है थायरिस्टर कॉन्फ़िगरेशन के, याद रखना, ऑप्शन आएगा डी, ठीक है, ये आएगा इसका, ठीक है। इतने बढ़िया बढ़िया लेके आया हूँ, कहीं भी जाके देख लेना, कोई भी मैराथन क्लास देख लेना, उनमें नहीं करा रहा कोई भी, ठीक है, जो जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वो करा रहा हूँ मैं। अच्छा ये क्वेश्चन है, heat heat dissipation from heat sink mainly take place by, जो हीट डिसिपेशन होती है हीट सिंक की वो मेनली होती है, तो हीट डिसिपेशन जो होती है हीट सिंक की वो हमेशा कन्वेक्शन प्रोसेस से होती है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। Next, in the dash type of mounting the S C R is pressed between the two heat sink. किस माउंटिंग में एस सी आर प्रेस्ड होता है दो हीट सिंक के बीच में, तो जो हमारे पास स्टड माउंटिंग होती है उसमें, ठीक है, दो हीट सिंक के बीच में प्रेस करना पड़ता है इसमें एस सी आर को, ठीक है, तो स्टड माउंटिंग बोलते हैं इसको, ठीक है। हाँ ये क्वेश्चन भी देख लो, UPPCL वाले मास्टर डालते हैं ऐसे क्वेश्चन जो तुम्हें पता भी नहीं चलते, तुमने देखा भी नहीं होगा ये पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का, ये जो सोलहवां क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको याद रखना, ये सोलहवां क्वेश्चन तुमने आज तक देखा भी नहीं होगा, तुम्हारी आँखों के पलकों के सामने कभी आया भी नहीं होगा ये सोलहवां, ठीक है। तो वोल्टेज सेफ्टी फैक्टर क्या होता है एस सी आर का, वोल्टेज सेफ्टी फैक्टर जो एस सी आर का होता है, देखो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है ना जो तंग करता है आपको, तो मैंने तंग वाले सब्जेक्ट ज़्यादा लिए हैं। देखो माइक्रो प्रोसेसर नहीं आएगा power grid में, माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर नहीं पढ़ के जाना भाई, जब uppcl का पेपर आएगा तब करा दूँगा। अभी सिर्फ पावर इलेक्ट्रॉनिक्स इंपॉर्टेंट है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स और ड्राइव्स पढ़ के जानी है आपने। उल्टे पुल्टे सब्जेक्ट में power grid इन्हीं की वेटेज ज़्यादा रखता है, माइक्रो प्रोसेसर देखने को नहीं मिलेगा आपको power grid में, माइक्रो प्रोसेसर माइक्रो कंट्रोलर नहीं मिलना, इसमें आपको देखने को मिलेगा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, कंट्रोल सिस्टम्स और इलेक्ट्रिक ड्राइव्स। ये तीन के एमसीक्यूज करने बहुत इंपॉर्टेंट है। मशीन पावर तो वैसे भी कर लोगे। अब सुनो, वोल्टेज सेफ्टी फैक्टर जो होता है ना एस सी आर का, वो रेशियो होती है peak repetitive reverse voltage and maximum value of the input voltage, तो ऑप्शन आएगा सी, ठीक है, करके जाना ये।
<clears throat> ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। Forward DV by DT rating of a SCR, जो forward DV by DT rating होती है एससीआर की, जो forward DV by DT rating होती है एससीआर की, वो क्या होती है, वो क्या टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या होता है उस पर। तो जैसे जैसे जंक्शन टेम्परेचर बढ़ता है तो forward DV by rating, rating जो होती है एससीआर की वो इंक्रीज करती है, तो ऑप्शन आएगा ए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। मैं क्वेश्चन कम कराता हूँ लेकिन इफेक्टिव कराता हूँ, ये बड़े इफेक्टिव क्वेश्चन हैं, तो अपनी कॉपी में नोट कर लेना इनको, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय, ठीक है।